हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे साइंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन। एक Trick देखेंगे जिसकी मदद से हम कभी भी नहीं ये भूलेंगे कि कौन से क्वाड्रेंट में कौन सी Trigonometry रेशियो जो है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो सबसे पहले आपको थोड़ा सा ये समझना होगा कि यहाँ पे आप डायग्राम देख रहे हैं एक coordinate axis, X axis and Y axis. X axis है ये वाला हमारा और वाई एक्सिस है ये वाला। इसको बोलते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट, फिर ये second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. अब ये आपको ध्यान रखना है कि ये जो क्वाड्रेंट है वो एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं। इधर फर्स्ट है, इधर सेकंड। एंटी क्लॉकवाइज मतलब जिस डायरेक्शन में घड़ी चलती है उससे उलट, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड इधर फोर्थ। ठीक है जी। अब यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ऑल। ऑल का क्या मतलब है यहाँ पे कि जो सारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हैं वो फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होती हैं। That means sine, cos, tan, secant, cosecant सारी पॉजिटिव होती हैं। सेकंड वाले में लिखा हुआ है sine and cosecant are positive. अगर आप लोगों को नहीं पता कि साइन और कोसिकेंट जो है एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं तो उस पर अलग से वीडियोज़ हैं, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ठीक है जी। अगर साइन पॉजिटिव है तो इसका मतलब है कि ऑटोमेटिकली कोसिकेंट भी पॉजिटिव होगा इसमें, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। थर्ड वाले में टैन और कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। बाकी सारे का क्या मतलब, साइन, कॉस, सिकेंट, कोसिकेंट, ये इधर सारे नेगेटिव होंगे। अब फोर्थ वाला जो है उसमें कॉस और सिकेंट पॉजिटिव है। अब इसमें Trick फिर कौन सी हुई, मैंने तो सारा वही बताया कि जो आपकी बुक्स में अवेलेबल है। तो एक्स्ट्रा इसमें क्या है कि हम लोगों को याद कैसे रखना है कि किस क्वाड्रेंट में कौन सी रेशियो पॉजिटिव है। तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए आपको ये लाइन एक याद रखनी है, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज। अब ये मैंने क्यों बोला आपको याद रखने को, इसलिए बोला है कि आफ्टर का ए ले लो ऑल पॉजिटिव, स्कूल का एस साइन और कोसिकेंट पॉजिटिव, टू का टी मीन्स के टैन पॉजिटिव और उसके बाद कॉलेज का सी मीन्स के कॉस और सिकेंट पॉजिटिव। ठीक है जी। इसकी मदद से आपको याद रखना है कि आफ्टर स्कूल टू कॉलेज का क्या मतलब है, all positive, sine positive, tan positive and cos positive. ठीक है। अब एक बात यहाँ पे और नोट करने वाली है कि जहाँ से ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस स्टार्ट होते हैं, यहाँ पे है ज़ीरो डिग्री, फिर आता है नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री को आप पाई बाय टू भी बोलते हो, उसके बाद वन एटी डिग्री को पाई भी बोलते हैं, और फिर आता है आपका टू सेवेंटी डिग्री या थ्री पाई बाय टू। अब ये जब पूरा सर्कल कंप्लीट होता है तो यहाँ पे कितना आ जाता है, थ्री सिक्सटी डिग्री या टू पाई। अब इसको और डेप्थ में अगर समझना है तो उसके लिए एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे।
एग्जाम्पल है यहाँ पे मैंने लिया हुआ है कि जो साइन सिक्सटी है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। What is the sign of the following. सबसे पहले साइन सिक्सटी ये पॉजिटिव है। पॉजिटिव क्यों है? क्योंकि साइन जो सिक्सटी डिग्री है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट जो है वो ज़ीरो से नाइन्टी डिग्री तक का होता है, तो सिक्सटी फर्स्ट क्वाड्रेंट में आता है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारी TrigonometryRatios पॉजिटिव हैं। उसके बाद टेन टू हंड्रेड, टू हंड्रेड पहले आप देखो कि कौन से क्वाड्रेंट में आता है, वो आता है थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में अभी अभी हमने देखा कि जो टेन होता है वो थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है। टू हंड्रेड भी थर्ड क्वाड्रेंट में आता है, दैट मीन्स ये भी क्या होएगा, पॉजिटिव होएगा। अब आपको देखना है कोस हंड्रेड डिग्री पॉजिटिव है या नेगेटिव है, सीकेंट टू एटी डिग्री, और कमेंट करके बताना है कि ये दोनों पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं। ये मैं आपको थोड़ा और अच्छे से पहले बता दूँ। साइन सिक्सटी था ना हमारे पास, सिक्सटी ये ज़ीरो टू नाइन्टी का है, तो सिक्सटी जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, इसमें सारे पॉजिटिव मतलब साइन सिक्सटी पॉजिटिव। टेन टू हंड्रेड था, टू हंड्रेड ये है वन एटी डिग्री, वन एटी डिग्री में कुछ ऐड करेंगे जो टू हंड्रेड है तो तब आएगा ना वन एटी में कुछ ऐड करके, दैट मीन्स थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाएगा। थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाएगा तो टेन जो है वहाँ पे पॉजिटिव है। अगर यहाँ पे होता टेन वन सेवेंटी डिग्री, वन सेवेंटी डिग्री मतलब कि ये वन एटी से कम है तो सेकंड क्वाड्रेंट में आना था, तो टेन की वैल्यू आनी थी नेगेटिव। ठीक है जी, तो अब आपको देखना है कॉस हंड्रेड और सीकेंट ट्वेंटी एट जो है उनकी, अ, वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, और कमेंट में बताना है। If you like this video please hit the like button and subscribe to my channel. इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आगे भी ऐसी वीडियोस डालूँ।